Hello everyone, welcome to Bright IQ. तो आज हम लोग jssc CGL में पढ़ने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है आपका झारखंड का क्षेत्रीय राजवंश। झारखंड का क्षेत्रीय राजवंश में हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि इसको टोटल कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, क्योंकि क्षेत्रीय राजवंश को टोटल चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, जो है आपका नंबर वन में आपका झारखंड का मुंडा राज, दूसरा है आपका छोटानागपुर खास का नागवंश, तीसरा में है पलामू का रक्सेल वंश तथा चौथा में है सिंहभूम का सिंह वंश। तो एक लाइन से हम लोग एक एक करके इसके बारे में स्टडी करेंगे। आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं झारखंड का मुंडा राज। तो बेसिकली अगर इसका फर्स्ट टॉपिक की बात करें तो देखिए, झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया में सबसे महत्वपूर्ण योगदान या फिर कहे कि शुरुआत की गई थी तो वो रीता मुंडा या तो उनको रीसा मुंडा के नाम से जाना जाता है, जिन्होंने इसकी शुरुआत की थी। तो आपको याद रखना है कि झारखंड निर्माण की प्रक्रिया में रीता मुंडा या रीसा मुंडा ने शुरुआत की थी। अब बेसिकली अगर हम लोग झारखंड में मुंडाओं की आगमन की बात करें तो कहा जाता है कि झारखंड में मुंडाओं का आगमन जो था वो मध्य भारत आजमगढ़ की ओर से हुआ था। देखिए, इसी में एक टॉपिक आता है कि मुंडाओं का आगमन जो था वो कैसे हुआ था। तो बेसिकली कहा जाता है कि शरद चंद्र राय एक व्यक्ति हुआ करते थे, शरद चंद्र राय, और उनके अनुसार झारखंड में मुंडाओं का आगमन जो था वो 600 ईस्वी पूर्व में हुआ था। तो ये आपको बेसिकली याद रखना है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम लोग इसका देखते हैं, जो है आपका कि पहला मुंडा राजा सूतिया पाहन था। अगर आपको क्वेश्चन में पूछा है कि पहला मुंडा राजा कौन था तो वो था आपका सूतिया पाहन, और इसी के नाम पे नवस्थापित राज्य का नाम जो है वो सूतिया नागखंड पड़ा। क्या पड़ा? सूतिया नागखंड पड़ा। किसके नाम पे पड़ा? तो राजा सूतिया पाहन के नाम पे पड़ा, जो कि पहला मुंडा राजा था। ठीक है, तो ये आपको इस टॉपिक में याद रखना है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका सूतिया नागखंड की राजधानी सुतियाम्बे पड़ा। क्या पड़ा? सुतियाम्बे पड़ा, लेकिन वर्तमान में अभी इसको पिठोरिया के नाम से जाना जाता है। तो ये भी आपको याद रखना है कि सूतिया नागखंड की राजधानी क्या है, तो सुतियाम्बे है, जिसे वर्तमान में पिठोरिया के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये आपको टॉपिक याद रखना है। इसमें एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक है जो है आपका कि अंतिम मुंडा राजा जो था वो मदरा मुंडा था। ये भी आपका एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, ये आपका इम्पोर्टेंट है कि अंतिम मुंडा राजा कौन था, तो वो था आपका मदरा मुंडा। अब देखिए नेक्स्ट और सबसे लास्ट और इम्पोर्टेंट टॉपिक देखते हैं, जो है आपका मदरा मुंडा ने मुडमा जतरा मेला की शुरुआत की थी। मुडमा जतरा मेला की शुरुआत किसने की थी, तो वो आपका मदरा मुंडा ने की थी। अब देखिए इसमें एक टॉपिक और जो मैं नहीं बताई हूँ, जो इसमें काफ़ी आपका इम्पोर्टेंट है, वो आपका ये है कि सूतिया नागखंड नामक इस राज्य को सूतिया पाहन ने, क्योंकि इसका तो नाम सूतिया नागखंड है, तो इसमें जो सूतिया पाहन थे उन्होंने इस राज्य को सात गढ़ों में बांटा तथा इक्कीस परगना में विभक्त किया है। तो ये आपको याद रखना है कि सूतिया नागखंड को सूतिया पाहन ने टोटल कितने गढ़ों और कितने परगनाओं में बांटा है, तो टोटल सात गढ़ और इक्कीस परगना में बांटा है। इस तरह से आपका झारखंड का क्षेत्रीय राजवंश का झारखंड का मुंडा राज का सारा टॉपिक जो है वो खत्म होता है। ये सारा टॉपिक जो है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे ज़्यादा आपको कोई भी टॉपिक स्टडी करने का ज़रूरत नहीं है। एक एक पॉइंट मैं आपको इसमें डिक्लेयर की हूँ, अगर आप एक एक पॉइंट इसको याद रखोगे ना, आपको बिल्कुल भी इसको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप पॉइंट बाय पॉइंट इसे याद रखिएगा, आपको आराम से जो है याद हो जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग छोटानागपुर खास का नागवंश के बारे में संपूर्ण पार्ट को स्टडी करेंगे। इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, like share and subscribe Bright IQ.